गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं आपके सामने आज पेपर टू लेकर आई हूँ सीडीपी का 17 जनवरी में 2022 में जो हुआ था, ठीक है। तो आप लोग ऊपर देख सकते हैं टेस्ट डेट इसमें डली हुई है सेवनटीन वन और टेस्ट टाइम था नाइन थर्टी टू ट्वेल्व और सब्जेक्ट है पी आ, पेपर टू है, हिंदी और संस्कृत ली है किसी ने, ठीक है। चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी का मैं आपको ये पेपर आज करा रही हूँ। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग प्लीज़, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिएगा और लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन इसमें आए सही हुए हैं, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है कि निम्नलिखित में से कौन सा संवेग अधिगम को सकारात्मक रूप से प्रभावित करता है, तो वो है आशा, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन आशा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है रीजनिंग और असर्शन वाला क्वेश्चन है। आ, ए अस, वो है असर्शन है कि विद्यार्थी को विभिन्न अधिगम रणनीति का उपयोग कब और कहाँ क्यों करना करना है, इसके बारे में स्वयं नियामक ज्ञान सिखाया जाना चाहिए। रीज़न है इसका कि अधिगम रणनीति को बनाए रखने के लिए उसे नियोजित करने की संभावना बढ़ जाती है यदि विद्यार्थी को पता है कि इसका उपयोग कब और कहाँ क्यों करना है। सही विकल्प चुनें। क्या आपको बताना है कि असर्शन सही है या रीज़न, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कि असर, असर्शन और रीज़न दोनों ही गलत हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा इसका। नहीं सॉरी, असर्शन नहीं, इसका ये नहीं है, टू नहीं है इसका। एक बार और देख लेते हैं इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। इसका करेक्ट ऑप्शन है कि असर्शन और रीज़न दोनों सही हैं और सही व्याख्या करता है एक ही, मतलब ए जो है वो सही रीज़न दे रहा है, ठीक है। फोर जाएगा इसका, टू नहीं है इसका, कंफ्यूज हो गई थी, फोर करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि लेव विगोत्स्की के अनुसार सीखने के आधार क्या है, तो वो सामाजिक अथवा क्रिया है। थर्ड का करेक्ट ऑप्शन है फोर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन है, डैश उस विशेष समय को कहा जाता है जब उसके बच्चे वातावरण के खास प्रकार के उद्दीपन के प्रति विशेष रूप से ग्रहण श्रम होते हैं। तो फोर्थ का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा संवेदनशील अवधि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं कि कथन कथन क्या है कि बच्चों के विकास के प्रगति को दूसरे बच्चों से तुलना करके सही ढंग से शुद्धता में सटीकता से मापा जा सकता है, या फिर रीज़न देख लेते हैं इसका, ये सही दिया गया है रीज़न या नहीं। विकास का स्वरूप का अनुक्रम एवं विकास की गति सभी बच्चों के लिए सार्वभौमिक रूप से समान होती है। सभी सही विकल्प चुनें। जो इसका सही विकल्प है कि ना ही असर्शन और रीज़न दोनों ही गलत है, ठीक है। तो फिफ्थ का ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि बच्चों को द्वितीय समाजीकरण की डैश की अवधि में प्रारंभ हो जाता है जब वे स्कूल जैसे औपचारिक संस्थानों में जाना शुरू कर देते हैं। तो उसका सिक्स का करेक्ट ऑप्शन है कि माध्यमिक बाल अवस्था में, ठीक है, बाल्यावस्था में करेक्ट ऑप्शन है सिक्स का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिसंज्ञात्मक कौशल का उदाहरण है? किसी समस्या को हल करने स्वयं द्वारा प्रयुक्त क्रिया कर का प्रक्रिया का मूल्यांकन करना। Correct option is four. Seven का करेक्ट ऑप्शन है फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। फिर से आपका असर्शन और रीजन वाला क्वेश्चन आ चुका है। किसी नए असर्शन क्या है? किसी नए सन संप्रत्यय का शिक्षण शुरू करने से पहले एक शिक्षक को पूर्व पक्षित ज्ञान की समीक्षा कर लेनी चाहिए। वह विद्यार्थियों को नए सम संप्रत्यय को समझने के लिए आवश्यक जानकारी को ध्यान में ले लाने में मदद करेगा। रीज़न क्या दिया हुआ है इसका कि शारीरिक दंड का अभ्यास शिक्षार्थियों को अवांछनीय व्यवहार को सुधारने की रणनीति के रूप में नहीं किया जाना चाहिए। सही विकल्प चुनें। एट का करेक्ट ऑप्शन है कि असर्शन असर्शन जो है वो तो सही है, लेकिन रीज़न जो दिया गया है वो गलत है। तो एट का करेक्ट ऑप्शन है थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर करिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं कि समावेशी शिक्षा निम्नलिखित में से किसकी ज़रूरतों को पूरा करने में मदद करती है? तो नाइन का करेक्ट ऑप्शन है थर्ड की प्रत्येक विद्यार्थी की। ठीक है, correct option is third. Question number ten पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है कि बाल केंद्रित शिक्षा में शिक्षक, इसका करेक्ट ऑप्शन है बच्चों व सीखने की प्रक्रिया को सामाजिक रचनावादी रूप में देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन है आपका फोर। नेक्स्ट, ये आपका टेन क्वेश्चन बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर ही आएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, जब एक विद्यार्थी किसी समस्या को हल करने में फंस गया था तो उसके शिक्षक ने उसे अपने विचार खुद से बात करने का सुझाव दिया। ऐसा करने के तुरंत बाद विद्यार्थी ने कहा, मुझे अब जवाब पता है। इस मा, मामले में समस्या समाधान की किस रणनीति ने विद्यार्थी की मदद की? तो वो जो मदद की है वो है स्मृति सहायक विधि। ठीक है, उसको स्मृति सहायक विधि बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि होवर्ड गार्डन के बहुवृद्धि सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा वृद्धि के प्रकार और अंत स्थिति अनुपालन संभावना के अनुसार सही है? वो जो सही है वो बुद्धि का प्रकार, वो स्थानीय अंतःस्थिति अनुपालन संभावना वस्तु का। Correct option is four. Twelve का करेक्ट ऑप्शन क्या है? फोर। वन और टू थ्री नहीं है करेक्ट ऑप्शन, फोर करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किसी दिव्यांगजन अधिकतम अधिकार अधिनियम 2016 में बढ़ावा दिया गया है, तो उसका करेक्ट ऑप्शन है कि फोर, जीवन में सभी क्षेत्रों का समानता और गैर गैर भेदभाव। ठीक है, थर्टीन का correct option is four. Next question पर चलते हैं फोर्टीन क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि किस चरण में बच्चे परिकलनात्मक कथनों पर काम कर पाते हैं, कथनों में अतार्किक संबंध देख पाते हैं तथा अनुपात जैसी अमूर्त संरचनाओं को समझने में सक्षम होते हैं। तो वो कौन सी क्रिया है, कौन सी अवस्था है? अमूर्त सक्रियात्मक अवस्था। फोर्टीन का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन पढ़ के डायरेक्ट आंसर बता रही हूँ क्योंकि वीडियो में बहुत लंबी नहीं बनाना चाहती। भ्रांतियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आपको इसमें सही कथन नहीं, कौन सा सही नहीं है वो बताना है। तो फिफ्टीन का जो कथन सही नहीं है वो है भारतीय स्पष्ट रूप से बच्चों की कुछ भी नई और उन्नत सीखने की अक्षमता को दर्शाते हैं। ठीक है, क्षमता को दर्शाते हैं ना कि अक्षमता को, ये गलत है। तो पंद्रह का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा टू। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार विद्यार्थी को रिपोर्ट कार्ड को अभिभावक को दिया जाएगा, वह मानव संबंधित परीक्षण पर आधारित हो। सिक्सटीन का करेक्ट ऑप्शन है वन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि भाषा व संज्ञानात्मक विकास के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। सेवनटीन का जो सही है वो कि भाषा की संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका है, ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एटीन है कि गुणज वैकल्य डिसकैलकुलिया मुख्य रूप से किस कठिनाई से जुड़ी है? तो यह गणितीय गणना करना, ठीक है, मैथ्स की प्रॉब्लम होती है डिसकैलकुलिया। ये क्वेश्चन काफ़ी बार मतलब आया है, पहले भी आ चुका है और इस बार भी हर पेपर में आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगा। तो correct option is four. Question number nineteen पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि लिंग डैश है जबकि जेंडर है, तो लिंग जैविक है और जेंडर सामाजिक संरचना है। ठीक है, नाइनटीन का करेक्ट ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन है वन। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की ने सीखने की समझ को डैश प्रक्रिया से डैश प्रक्रिया में स्थानांतरित किया है। तो ट्वेंटी का करेक्ट है कि निष्क्रिय प्रक्रिया से सक्रिय प्रक्रिया में स्थानांतरित किया है। करेक्ट ऑप्शन इज थर्ड है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पर। प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिए करिए। ठीक है, आप लोगों के लिए स्पेशल मेहनत की जाती है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पर कि प्रतिभाशाली विद्यार्थियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए शिक्षक को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए। ट्वेंटी वन का करेक्ट ऑप्शन है कि एक आयामी पाठ्यक्रम लागू करने से। ठीक है, ट्वेंटी वन का करेक्ट ऑप्शन है फोर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि निम्नलिखित में से कौन से जीन पियाजे में संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की आलोचना है? तो वो है कि बच्चों के विकास उनके सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ पर निर्भर होता है। करेक्ट ऑप्शन है ट्वेंटी टू का फोर। ठीक है, ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि बच्चों का मूल्यांकन करने के लिए शिक्षक को निम्नलिखित में से किन तरीकों का प्रयोग करना चाहिए? तो ट्वेंटी थ्री का जो करेक्ट ऑप्शन है वो चारों हैं कि समूह में कार्य, कक्षा में भागीदारी, पोर्टफोलियो, प्रस्तुतिकरण। ठीक है, अगर आप लोग ये बी लगा कर आए हैं तो आपका ए, आपको एक नंबर मिल जाएगा इस पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित समूहों के छात्रों का अवधारण सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 प्रस्तावित करता है। ट्वेंटी फोर का है कि संकलन और संदर्भित को, ठीक है, ये आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पर। ट्वेंटी फाइव है कि निम्नलिखित में कौन सा अभ्यास भाषण और भाषा विकारों वाले विद्यार्थियों में सफल समावेशन में बाधा उत्पन्न होगा? तो वो होगा कि अभिव्यंजक भाषा कौशल को समर्थन करने के लिए दृश्यों का उपयोग को हतोत्साहित करना। ठीक है, करेक्ट ऑप्शन है फोर इसका, करेक्ट ऑप्शन इसका फोर है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पर। सॉरी ट्वेंटी फाइव नहीं, नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी सिक्स है। लॉरेंस कोलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास के किस स्तर पर व्यक्ति विश्वास रखते हैं कि समाज को अपने नियमों के समय के साथ बदलाव करने की ज़रूरत है? तो वह है सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास। ट्वेंटी सिक्स का करेक्ट ऑप्शन है थर्ड, अगर आप लोग ये लगा कर आए हैं तो करेक्ट है आपका। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, कोई भी अध्यापन जो विषय वस्तु को अपने आप में एक अंत मानता है जो वो विद्यार्थी के बीच डैश पैदा कर सकता है, तो क्या पैदा कर सकता है? सीखने की अभिप्रेरणा। ठीक है, करेक्ट ऑप्शन है फोर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है कि एक शिक्षिका अपने विद्यार्थी के बीच प्रक्रियात्मक ज्ञान को सुसाध्य करना चाहती हूँ, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न इस उद्देश्य के लिए उपयुक्त है? तो वो है ऑक्सीकरण अपचयन समीकरण को कैसे हल करें। ट्वेंटी एट का करेक्ट ऑप्शन है वन। ठीक है, अगर आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को टू लास्ट क्वेश्चन रह गए हैं बस। ट्वेंटी नाइन का है कि किसी कार्य में विफलता के लिए निम्नलिखित में से कौन से आरोपण में एक विद्यार्थी को भविष्य के प्रयासों के लिए प्रेरित करने की संभावना है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कि मैंने इस बार पर्याप्त प्रयास नहीं किया, हालांकि मैं ऐसा करने में समक्ष हूँ। ट्वेंटी नाइन का करेक्ट ऑप्शन है फोर। नेक्स्ट चलते हैं लास्ट क्वेश्चन पे थर्टी पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी है कि विद्यार्थियों के लिए अधिगम को सार्थक बनाने के लिए एक शिक्षक को निम्न में क्या करना चाहिए? थर्टी का करेक्ट ऑप्शन जाएगा कि अनुभवों पर चिंतन और मनन करने के अवसर प्रदान करने चाहिए। थर्टी का करेक्ट ऑप्शन है टू। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर, ठीक है, ये तो थर्टी ही क्वेश्चन है इसके तो, ठीक है। तो आपने चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अपने दोस्तों के पास भी इसको शेयर कर सकते हैं। आप लोग मुझे बता सकते हैं, मेरी, मैंने जीमेल आईडी का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो प्लीज़ आप लोग मुझे उस पर अपना पेपर सेंड कर दें, मैं वहाँ आपको करा दूँगी, हिंदी या इंग्लिश में जो भी आप कहेंगे। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।